सुस्वागतम बच्चों, आज हम हिंदी में रिवीजन लेंगे। हमारा वीडियो हो चुका है, फिर से एक बार हम उसे पढ़ेंगे। उपयोगी फल, आहा खिलौने वाला आया और बारह खड़ी एक बार हम फिर से रिपीट करेंगे। पहला देखिए फल है आम। आम को फलों का राजा कहते हैं। आम सभी बच्चों की पसंदीदा फल होता है। इसके जूस भी बनाए जाते हैं। पका आम खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और इसके फ़ायदे भी बहुत हैं, इसीलिए आम सभी को खाना चाहिए। आम एक अच्छा फल माना जाता है, इसे अंग्रेजी में मैंगो कहते हैं। यह देखिए, यह है शरीफा। शरीफा को हिंदी में हम लोग सीताफल भी कहते हैं और अंग्रेजी में इसे कस्टर्ड एप्पल कहते हैं। यह खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इसमें अनेक बीज पाए जाते हैं। यह देखिए, यह है अंगूर। अंगूर को अंग्रेजी में ग्रेप्स कहते हैं। अंगूर को सुखाकर मेवा के रूप में भी उपयोग किया जाता है, जिसे किशमिश कहते हैं। और अंगूर बहुत ही खाने में स्वादिष्ट लगता है और विटामिन सी इसमें भरपूर मात्रा में पाई जाती है। यह बहुत ही फायदेमंद फल है। यह देखिए, यह है संतरा। संतरा को अंग्रेजी में ऑरेंज कहते हैं। यह खाने में खट्टा मीठा स्वाद इसका लगता है और यह हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे लिए बहुत ही अच्छा होता है हमारे स्वास्थ्य के लिए। तो यह फल भी हमें ज़रूर खाना चाहिए। चीकू। चीकू भूरे रंग का फल है, खाने में मीठा होता है और चीकू को हमारे भारत देश में चीकू ही कहते हैं। कहीं-कहीं इसे नोजबेरी, मड एप्पल और सपोडिला नाम से भी जाना जाता है। यह है अनानास। यह फल खट्टा और मीठा होता है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। इसमें बहुत सारी विटामिन्स पाई जाती है। इसे अंग्रेजी में पाइनएप्पल कहते हैं। यह देखिए, यह अनार फल है। यह अनेक बीजों वाला फल है। यह लाल रंग का होता है। इसके बीज भी देखिए अंदर लाल लाल होते हैं। इसमें आयरन बहुत ही अधिक मात्रा में पाया जाता है। यह हमारे रोग प्रतिकारक शक्ति को बढ़ाता है, इसलिए यह फल हमें ज़रूर खाना चाहिए बच्चों। इसे अंग्रेजी में पोमेग्रेनेट कहते हैं।
अमरूद। अमरूद जो है ऊपर से हरे रंग का होता है, पक जाने के बाद पीले रंग का हो जाता है। इसमें बहुत सारे अनेक बीज पाए जाते हैं। विटामिन सी से यह भरपूर है। यह हमारी पाचन शक्ति को बढ़ाता है। यह हमारे त्वचा के लिए बहुत ही अच्छा होता है। यह फल ठंडा माना जाता है। अमरूद की पत्ती चबाने से मुंह के छाले भी ठीक हो जाते हैं। इसे अंग्रेजी में गवा कहते हैं। केला। केला एक मीठा फल है। सभी बच्चों को लगभग बहुत ही पसंद आता है। पके केले के जूस भी बनाकर लोग पीना बहुत ही पसंद करते हैं। कच्चे केले की सब्जियां भी बनाई जाती है। इसे अंग्रेजी में बनाना कहते हैं। पपीता। पपीता यह पका हुआ केसरी पीले रंग का फल होता है। इसमें बीज बहुत सारे पाए जाते हैं और यह बहुत सारी विटामिन से भरपूर है। पाचन तंत्र के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। इसका जूस भी बनाकर हम पी सकते हैं। इसे अंग्रेजी में पपैया कहते हैं। तरबूज। तरबूज यह ऊपर से देखिए हरे रंग का होता है। इसमें अनेक बीज पाए जाते हैं। अंदर यह लाल होता है और खाने में बहुत अच्छा लगता है। गर्मियों के दिनों में तो यह बहुत ही खाना पसंद आता है। इसे अंग्रेजी में वाटरमेलन भी कहते हैं। खरबूजा। खरबूजा को अंग्रेजी में मस्क मिलन कहते हैं। यह अंदर पीले रंग का होता है और ऊपर हरा और पीले रंग का होता है। इसे खाकर तुरंत पानी नहीं पीना चाहिए, इससे हैजा होने का खतरा है। यह विटामिन से भरपूर है और इसे खाना चाहिए। सेब। सेब लाल रंग का फल है, लगभग सभी लोगों के घर में आता होगा, आप लोगों को पता ही होगा। और हरे रंग का भी होता है, किंतु लाल रंग का अधिक पाया जाता है। सेब जरूर खाना चाहिए, कहते हैं यदि आप एक सेब डेली खाते हैं तो आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें फाइबर, कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसका जूस भी बनाकर पी सकते हैं। इसे अंग्रेजी में एप्पल कहते हैं। हिंदी और अंग्रेजी नाम फलों के हम पढ़ेंगे। आम को मैंगो कहते हैं, सीताफल कस्टर्ड एप्पल, अंगूर ग्रेप्स, संतरा ऑरेंज, चीकू को चीकू भी कहते हैं, अनानास पाइनएप्पल।
अनार, पोमेग्रेनेट, अमरूद, गवा, केला, बनाना, पपीता, पपया, तरबूज, वाटरमेलन, खरबूज, मस्क मिलन, सेब, एप्पल। अब हमारा उपयोगी फल पाठ हो चुका। अब हम कविता आगे पढ़ेंगे। आहा खिलौने वाला आया। आहा खिलौने वाला कविता में देखिए इस प्रकार से चित्र दिया हुआ है पेज नंबर 58 पर। अब हम इस कविता को दो से तीन बार पढ़ेंगे और आपको ध्यानपूर्वक सुनना है। आहा खिलौने वाला आया, छोटे बड़े खिलौने लाया, नीले पीले रंग बिरंगे सजे खिलौने तरह तरह के। पी पी करता बाजा है, रानी के संग राजा है, हाथी घोड़ा बकरी शेर, लगा खिलौने का है ढेर। एक बार फिर से हम पढ़ेंगे। आहा खिलौने वाला आया, छोटे बड़े खिलौने लाया, नीले पीले रंग बिरंगे सजे खिलौने तरह तरह के। पी पी करता बाजा है, रानी के संग राजा है, हाथी घोड़ा बकरी शेर, लगा खिलौने का है ढेर। अब देखिए बच्चे, जो खिलौना बेचते हैं उन्हें हम खिलौने वाला कहते हैं। खिलौने वाला जो होते हैं घूम घूम कर खिलौने बेचने का काम करते हैं। बच्चे उन्हें देखकर खुश हो जाते हैं क्योंकि उनके पास तरह तरह के बहुत सारे खूबसूरत खिलौने होते हैं। बच्चे उन्हें देखकर खुशी से झूम उठते हैं। उन्हें छोटे बड़े खिलौने देखकर उनका मन होता है कि हम भी यह खिलौना खरीद ले। माँ से जिद करते हैं और कहते हैं, माँ हमें खिलौना दिला दो। तो माँ उनके लिए दूर दूर से जो खिलौना बेचने वाले आते हैं, सुंदर सुंदर खिलौना उनके पास होता है। माँ अपने बच्चों को लेकर जाती है, छोटे या बड़े खिलौना दिलाकर उन्हें खुश देखती है। बच्चे खुश हो जाते हैं। आहा खिलौने वाला आया, छोटे बड़े खिलौने लाया। खिलौने वाला जब आता है, कुछ खिलौने छोटे हैं, कुछ बड़े हैं। नीले पीले रंग बिरंगे सजे खिलौने तरह तरह के।
खिलौने जो हैं कुछ नीले रंग के हैं, कुछ पीले रंग के, बहुत ही सुंदर सुंदर खिलौने हैं अलग अलग प्रकार के, जो बच्चों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। पीपी करता बाजा है, रानी के संग राजा है। पीपी बजाने वाला उनके पास बाजा भी है खिलौने वाले के पास, और रानी और राजा की जोड़ी भी है जो बच्चों को बहुत ही भाती है। हाथी घोड़ा बकरी शेर, लगा खिलौनों का है ढेर। हाथी घोड़ा है, बकरी है, शेर है, जो बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। बच्चे उसे खरीदना चाहते हैं और देखकर बहुत खुश हो जाते हैं। अब हम खिलौने वाले पाठ से कुछ कठिन शब्द को पढ़ेंगे। खिलौने वाला, दूसरा छोटे, तीसरा बड़े, चौथा नीले, पांचवा पीले, छठवां रंग बिरंगे, सातवां रानी, आठवां हाथी, नौवां घोड़ा, दसवां बकरी, ग्यारहवां शेर। अब हमारा पाठ पूरा हुआ। अब हम थोड़ी सी बारह खड़ी का रिवीजन करेंगे। क, का, की, की, कु, कू, के, कै, को, कौ, कम, कह। अगला है ख, खा, खी, खी, खु, खू, खे, खै, खो, खौ, खम, खह। ग, गा, गी, गी, गु, गू, गे, गै, गो, गौ, गम, गह। घ, घा, घी, घी, घु, घू, घे, घै, घो, घौ, घम, घह। च, चा, चि, ची, चु, चू, चे, चै, चो, चौ, चम, चह। छ, छा, छी छी, छु छु, छे, छै, छो, छौ, छम, छह। बच्चों, आज हमने रिवीजन वीडियो में फलों के नाम हिंदी और अंग्रेजी में पढ़े, उसके विषय में जानकारी प्राप्त की, कविता पढ़ा गया, आहा खिलौने वाला आया और उसके कठिन शब्द भी देखे, बारह खड़ी भी रिपीट किया गया, क से छ तक। इसे पढ़िए और नोटबुक में लिखकर अभ्यास कीजिए बच्चों। धन्यवाद।